हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बालों को लंबा, घना, काला और चमकदार बनाने के लिए एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपके बालों में बहुत अच्छा सा कलर आएगा। इसके अलावा आपके बालों में अच्छी सी शाइन आएगी, आपके बाल चमकीले होंगे, साथ ही आपके बालों का टूटना झड़ना भी बंद होगा। इसके अलावा यह hair growth के लिए भी काफ़ी अच्छा है। इसके लिए सबसे पहले हमें लेना होगा आंवला पाउडर। आंवला हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। यह विटामिन सी से भरपूर होता है, जो हमारे बालों को पोषण देता है। इससे हमारे बाल हेल्दी होते हैं, साथ ही यह बालों को काला बनाए रखने में भी बहुत ही हेल्प करता है। अगर आपके बाल असमय सफ़ेद हो रहे हैं तो ये आपके बालों को जड़ से काला बनाएगा। साथ ही इसके नियमित इस्तेमाल से आपके बाल हमेशा काले बने रहेंगे, वो सफ़ेद नहीं होंगे। इसके अलावा आंवला आपके बालों को शाइनी भी बनाता है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है, आपको लेना है शिकाकाई। शिकाकाई भी आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। इसके इस्तेमाल से आपके बाल काफ़ी खूबसूरत हो जाते हैं, बालों में शाइन आती है, साथ ही यह आपके बालों की ग्रोथ के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। शिकाकाई के इस्तेमाल से आपके बाल काफ़ी हेल्दी हो जाते हैं। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है, आपको लेना है चाय पत्ती। चाय पत्ती के इस्तेमाल से आपके बालों में अच्छा सा कलर आएगा। यह आपके बालों को खूबसूरत बनाता है, साथ ही आपके बालों में अच्छी सी शाइन भी लाएगा। अच्छी तरह से इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। इसमें आपको मिक्स करना है पानी। इतनी मात्रा में इसमें पानी मिक्स करना है जिससे एक अच्छा सा पेस्ट तैयार हो सके। अब इसे आप लगभग 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे ही रहने दें, जिसे अच्छी तरह से पानी में एब्जॉर्ब हो जाए, ये अच्छी तरह से फूल जाए और ये बहुत ही अच्छा वर्क करेगा। 15 से 20 मिनट के लिए इसे ऐसे ही रहने दें, फिर आप अपने बालों में इसे अच्छे से लगाएँ। इसे लगाने से पहले आपको अपने बालों में ऑयल नहीं लगाना है। इसका इस्तेमाल करना है आपको अपने बालों में लगभग आधे घंटे के लिए, आधे घंटे के लिए लगा रहने के बाद आप इसे अपने बालों को वॉश कर लें। इसके इस्तेमाल से आपके बाल बहुत ही अच्छे कलर आएँगे, साथ ही इससे आपके असमय सफ़ेद हो रहे बालों को काला बनाएगा जड़ से, साथ ही बहुत ही तेज़ी से आपके बालों की ग्रोथ भी होगी, लंबे घने और मज़बूत होंगे आपके बाल। हफ़्ते में दो बार इसका इस्तेमाल करके देखें, आपको बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। आपके बाल बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाएँगे। एक बात का आपको ध्यान रखना है, इसे लगाने से पहले आपको अपने बालों में ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना है। बिना ऑयल वाले बालों पर इसका इस्तेमाल करें और आधे घंटे इसे अपने बालों में लगा रहने दें, फिर अपने बालों को वॉश कर लें।
इसे वॉश करने के लिए आपको शैम्पू नहीं करना है। शैम्पू आप अगले दिन इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही इफ़ेक्टिव है ये। इसका इस्तेमाल करके देखिए आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। बेल बटन को क्लिक कर लेना वीडियोज़ को नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।